नमस्कार दोस्तों, Sarita ki Rasoi में आपका स्वागत है। तो आज हम नई रेसिपी लेके आ गए हैं। ये हमने बैंगन लिया है। बैंगन को हमने इस तरह काट लिया है गोल गोल और इसकी टेस्टी सब्ज़ी बना के दिखाएँगे आप लोग को। तो हम आलू भी लिए हैं, आप लोग आलू डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। तो हमने छोटे साइज़ के आलू लिए हैं, उसको भी गोल गोल काट लिए हैं। और इधर हमने दो प्याज, दो लाल मिर्ची और लहसुन भी काट लिया है। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। हमने गैस ऑन करके कढ़ाई में तेल डाल दिया है, तेल गर्म हो गया है और बैंगन को हम फ्राई कर लेंगे। तो देख सकते हैं धीरे धीरे बैंगन को डाल के और उसको अलट पलट के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए बैंगन में कितना अच्छा कलर आ रहा है। अरे बैंगन देखिए कितना सुंदर फ्राई हो गया है। तो अब बैंगन को हम निकाल लेते हैं, ये फ्राई हो गया है। तो इसी तरह बैंगन को निकाल के और हम आलू को भी फ्राई करेंगे। तो बैंगन निकाल लेते हैं। तो बैंगन हमने निकाल लिया है। अब इसके बाद हम आलू डालेंगे, आलू को भी फ्राई करेंगे। तो बैंगन और आलू को हाफ़ ही कुक करना है। तो इस तरह हम तेल में डाल के इसको हाफ़ कुक कर लेंगे। तो एक बार में ही आलू को डाल देंगे पूरा और अच्छे से अलट पलट के इसको फ्राई कर लेंगे। देख सकते हैं। और वीडियो पूरा देखिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आप लोग के लिए हम नई नई वीडियो लाएँगे। तो देख सकते हैं आलू फ्राई हो गया है, इसको हम निकाल लेते हैं प्लेट में। तो इस तरह हम पूरा आलू निकाल लेंगे और जो तेल बचेगा उसी तेल में हम सब्ज़ी बनाएँगे। अगर आप लोग का तेल ज़्यादा हो तो निकाल लीजिएगा और कम हो तो डाल लीजिएगा। अगर हमारा तेल ठीक है, इसी में हम पचफोरन डालेंगे और कटे हुए प्याज और मिर्ची लहसुन जो था वो इसमें डाल देंगे। तो इनको भी हम फ्राई कर लेते हैं अच्छे से। जब तक इसमें कलर ना आ जाए तब तक इसको भुनेंगे प्याज और लहसुन मिर्ची को। तो देख सकते हैं ये फ्राई हो गया है। अब इसमें हम टमाटर डाल देंगे। दो हमने टमाटर लिए हैं, वो टमाटर डाल देंगे और टमाटर के साथ ही हम थोड़ा नमक डाल देंगे। नमक हम थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि हम बाद में भी नमक डालेंगे मसालों के साथ। तो थोड़ा नमक डालने से ये टमाटर जो है अच्छे से जल्दी से गल जाएगा।
तो देख सकते हैं टमाटर, प्याज ये सब भुन गया है। तो इसमें हम मसाले डालेंगे। तो एक कटोरी में हम एक चम्मच हल्दी लिए हैं और एक चम्मच हम गरम मसाला लेंगे, देख सकते हैं, और एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। तो इनको हम मिक्स कर लेते हैं, पानी डाल के, थोड़ा पानी डाल के इसको हम मिक्स कर लेंगे। फिर इसके बाद हम प्याज में डालेंगे इसको। इस तरह से मसाले अच्छे से और जल्दी तेल छोड़ते हैं, अच्छे से पक जाते हैं। तो इस तरह हम डाल देंगे। कटोरी में थोड़ा पानी और डाल के हम डाल देंगे इसमें, क्योंकि कटोरी में और मसाले लगे हैं, देख सकते हैं। तो मसालों को भूनने में जितना पानी लगता है उस हिसाब से आप लोग डाल लीजिएगा। तो इस कटोरी से हमने आधा कटोरी पानी डाला है, दो बार में थोड़ा थोड़ा करके डाला था। तो देख सकते हैं मसाले अच्छे से भुन गए हैं। अब हम एक चम्मच नमक पहले डाले थे और एक चम्मच नमक अब डाल देंगे। टेस्ट के हिसाब से आप लोग नमक डालिए, ये नहीं कि हम दो चम्मच डालें तो आप लोग भी दो चम्मच डालिएगा। छोटा बड़ा चम्मच भी होता है और सब्ज़ी ज़्यादा कम भी होती है, तो उस हिसाब से आप लोग नमक डालिएगा। देख सकते हैं मसाला भुन गया है। अब इसमें हम ग्रेवी जितना रखना चाहते हैं उसके हिसाब से आप लोग पानी डाल लीजिएगा। तो हम सब्जियों को पकाने भर के ही पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, क्योंकि हम सब्ज़ी को थोड़ा सा गीला सा रखेंगे, तरी नहीं लगाना है उसमें, ग्रेवी नहीं रखनी है। तो हम उसी के हिसाब से पानी डाले हैं। अब इसमें हम उबाल आने देते हैं। जब इसमें अच्छे से उबाल आने लग जाएगा, देखिए इसमें सब्जी में उबाल आने लग गया है ग्रेवी में, तो हमने बैंगन और आलू को जो फ्राई कर रखा है वो भी इसमें डाल देंगे ग्रेवी के अंदर। इस तरह से आप लोग सब्जी बनाइएगा, सच मानिए बहुत टेस्टी लगता है बैंगन। जो नहीं खाता होगा बैंगन वो भी खाएगा। तो इस तरह से एक बार सब्जी ज़रूर बनाइएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक देंगे पाँच से दस मिनट, पाँच मिनट के लिए, क्योंकि ग्रेवी सब्जियाँ हमारी आधा कुक हो रखी है, बस ग्रेवी के साथ दो तो दो तीन मिनट में पक जाएगी। तो देख सकते हैं ग्रेवी कितनी हो गई है और ये सूखेगा तो और भी मतलब जब ठंडा होएगा तो और भी सूख जाएगा। तो देख लीजिए हम आलू काट के देख लिए, बैंगन भी दबा के देख लिए, हो गया सब्जी। तो गैस कर देते हैं बंद और आप लोग को हम सर्व करके दिखाते हैं। तो देखिए ये जो देख रहे हैं आप ग्रेवी ना, ग्रेवी नहीं है, ये सूख जाएगा बिल्कुल, ठंडा होने के बाद बिल्कुल सूख जाएगा। तो, तो देख सकते हैं सब्जी हमने सर्व कर लिया है। और इस तरह से आप लोग सब्जी ज़रूर बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनते हैं। आप लोग दाल चावल परोठा पूड़ी किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। तो मिलते हैं नई वीडियो में, धन्यवाद।